चार सू बिलियन डॉलर यानि तीस लाग करोड रुपिय के एक्सपोर्ट का टार्गेट हासिल किया है पहली बार सुनने में लगता है कि ये अर्थ व्यवस्ता से जोड़ी बात है लेकिन ये अर्थ व्यवस्ता से भी ज़ाधा भारत के सामर्थ भारत के पोटेंशल से जुड़ी बात है एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी 100 बिलियन कभी 1.500 बिलियन कभी 200 बिलियन तक हुआ करता था अब आज भारत 400 बिलियन डॉलर पर पहुँश गया है इसका एक मतलब ये है कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमान बढ़ रही है दुसरा मतलब ये कि भारत की सप्लाई चेन दिनों दिन और मजबुत हो रही है और इसका एक बहुत बड़ा संदेश भी है देश दिराड कदम तब उठाता है जब सपनों से बड़े संकल्प होते हैं जब संकल्पों के लिए दिन रात इमानदारी से प्रयास होता है तो वो संकल्प सिद्ध भी होते हैं और आप देखिए किसी व्यत्ती के जीवन में भी तो ऐसा ही होता है जब किसी के संकल्प उसके प्रयास उसके सपनों से भी बड़े हो जाते हैं तो सफलता उसके पास खुद चल करके आती है। साथ क्यों देश के कोने कोने से नए ने प्रोडक्त जब विदेश जा रहे हैं असम के हैला कांडी के लेधर प्रोडक्त हो या उसमानाबाद के हैलूम प्रोडक्त विजापुर की फल सभिया हो और चंदौली का ब्लैक राइस सबको एक्सपर्ट बढ़ रहा है। अब आपको लदाग की विश्व प्रसीत एप्रिकॉट दुबै में भी मिलेगी और सौधी अर्ब में तमिलाडु से भेजे गए केले मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात ये कि नए नए प्रोडक्स नए देशों को भेज़ दे जा रहे हैं। जैसे हिमाचल उतराखन में पैदा हुए मिलेट्स मोटे अनाज की पहली खेप डेनमार को निर्याद की गई। आंदर प्रदेश के कृष्णा और चितुर जिले के बंगन पनली और सुवन रेखा आम दक्षिन कोरिया को निर्याद की गई। त्रिपुरा से ताजा कढ़ल हवाई रास्ते से लंदन निर्याद की गई। और तो और पहली बार नागा लेंड की राजा मिर्च को लंदन वेजा गया। इसी तरह भालिया ग्यहूं की पहली खेप गुजरात से केनिया और सिलंका निर्याद की गई। यानि अब आप दूसरे देशों में जाएंगे तो मेडिं इंडिया प्रोडट्स पहले की तुल्ना में कहीं जादा नजर आएंगे। साथियों यह लिस्ट बहुत लंबी है और जितनी लंबी यह लिस्ट है उतनी बड़ी मेक इन इंडिया की ताकत है उतना ही विराथ भारत का सामर्थ हैं। और सामर्थ का अधार है हमारे किसान, हमारे कारिगर, हमारे बुनकर, हमारे इंजीनियर, हमारे लगु उद्यमी, हमारा MSME सेक्टर, देर सारे अलग-अलग प्रोफेशन के लोग, ये सब इसकी सच्ची ताकत है, इनकी महनत से ही 400 बिलियन डालर के एक्सपोर्ट का लक्ष प् और मुझे खुसी है कि भारत के लोगों का इस सामर्थ अब दुनिया के कौने-कौने में नए बाजारों में पहुच रहा है, जब एक-एक भारत वासी लोकल के लिए वोकल होता है, तब लोकल को ग्लोबल होते देर नहीं लगती है, आईए लोकल को ग्लोबल बनाएं और ह हमारे उत्पादों की प्रतिष्टा को और बढ़ाएं, साथियों मन की बात के स्थोताओं को ये जानकर भी अच्छा लगेगा कि गरेलु स्तर पर भी हमारे लगू द्यमियों की सफलता हमें गर्व से भरने वाली है, आज हमारे लगू द्यमि सरकारी खरिद में है, गवर् लगिदारी निभा रहे हैं, टेक्नोलोजी के माध्यम से बहुत ही ट्रांस्परेंट ववस्ता विक्सित के गई हैं, पिछले एक साल में जेम पॉर्टल के जरिये सरकार ने एक लाग करोड रुपिय से जानदा की चीज़े खरिदी हैं, देश के कोने कोने से करिब करिब छोटे दुकानदारों ने अपना सामान सरकार को सीधे बेचा हैं, एक जमाना था जब बड़ी कम्पनिया ही सरकार को सामान बेच पात दी थी, लेकिर अब देश बदल रहा है, पुरानी व्यवस्ताएं भी बदल रही हैं, अब छोटे से छोटा दुकानदार भी जेम पॉ भारत है, ये न केवल बड़े सपने देखता है, बलकि उस लक्ष तक पहुंचेने का साहस भी दिखाता है, जहां पहले कोई नहीं पहुंचा है, इसी साहस के दम पर हम सभी भारती मिलकर आत्म निर्भर भारत का सपना भी जरूर पुरा करेंगे, मेरे पहरे देश वासियो हाली में हुए पदम सम्मान समारों में, आपने बाबा सिवानन जी को जरूर देखा होगा, 126 साल के बुजुर की फूर्ती देखकर, मेरी तरह हर कोई हरान हो गया होगा, और मैंने देखा, पलक जपकते ही, वो नंदी मुद्रा में पनाम करने लगे, मैंने भी बाबा शिवानन जी को जुक कर बार बार पनाम किया, 126 वर्स की आयू, और बाबा शिवानन की फिटनेस, दोनों आज देश में चर्चा का विशय है, मैंने सोसियल मीडिया पर कई लोगों का कमेंट देखा, कि बाबा शिवानन अपनी उम्र से चार गुना कम आयू से भी ज़्यादा फिट है, वाकई बाबा शिवानन का जीवन, हम सभी को प्रेजित करने वारा है, मैं उनकी दिर्ग आयू की कामना करता हूँ, उनमें योग के प्रती एक पैशन है, और वे बहुत हेल्दी लाइफटाइल जीते हैं, जीवें शरदह शतम, हमारी संस्कृति में सब को सौ वर्ष के स्वस्त जीवन की शुबकामनाई दी जाती हैं, हम साथ एप्रेल को विश्व स्वास्त दिवस मनाएंगे, आज पुरे विश्व में हेल्थ को लेकर भारतिय चिंतन, चाहे वो योग हो या आयरुवेद, इसके प्रती रुझान बढ़ता जा रहा है, अभी आपने देखा होगा कि पिछले ही सप्ता कतर में एक योग कारिकम का आयुजर किया गया, इसमें 114 देशों के नागरिकों ने हिस्सा लेकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया, इसी तरह से आयुजर इंडस्ट्री का बाजार भी लगातार बड़ा हो रहा है, छे साथ पहले अवरुवेद से जुड़ी दवाईयों का बाजार 22,000 करोड रुपिय के आसपास का था, आज आयुज मैनुफेक्टिरिंग इंडस्ट्री एक लाग चारिस हजार करोड रुपिय के आसपास पहुँच रही है, यानि इस ख्षेत्र में संभावनाएं लगातार बढ़ रही है, स्टार्ट अप वर्ल में भी आयुज आकर्षन का विशे बनता जा रहा है, साथ क्यों हेल्ट सेक्टर के दूसरे स्टार्ट अप पर तो मैं पहले भी कई बार बात कर चुका हूँ, लेकिन इस बार आयुज स्टार्ट अप्स पर आपसे विशेश तोर पर बात करूँगा, एक स्टार्ट अप है कपीवा, इसके नाम में ही इसका मतलब छिपा है, इसमें कग का मतलब है कफ, पी का मतलब है पित और वा का मतलब है वात, यह स्टार्ट अप हमारी परंपराओं के मताबिक हेल्दी इटिंग हैबिट्स पर आधारीद है, एक और स्टार्ट अप निरोग स्ट्रीट भी है, आईरुवेद हेल्थ केर इको सिस्टिम में एक अनूटा कंसेप्ट है, इसका टेक्नोलोजी डिवन प्लेट्फोर्म, दुनिया भर के आईरुवेदा डॉक्टर्स को सीधे लोगों से जोडता है, पचास हजार से अधिक प्रेक्टिशनर्स इससे जुड़े हुए हैं, इसी तरह आत्रे इनोवेशन्स, एक हेल्थ केर टेक्नोलोजी स्टार्ट अप है, जो होलिस्टिक वैलनेस के ख्षित्र में काम कर रहा है, इक जोरियल ने नकेवल अस्वगंधा के उप्योग को लेकर जागरुता फैलाई हैं, बलकि टॉप क्वालिटी प्रोड़क्शन प्रोसेस पर भी बड़ी मात्रा में निवेश किया है, क्योर वेदा ने जड़ी वुट्यों के आधुनिक शोध और परंपरिक ज्ञान के संगम से होलिस्टिक लाइप के लिए डायेटरी सप्लिमेंट्स का निर्मार किया है, साथियों, अभी तो मैंने कुछ ही नाम गिनाए है, ये लिस्ट बहुत लंबी है, ये भारत के युगा उद्द्यमियों और भारत में बन रही नई संभावनाओं का पतीख है, मेरा हेल्थ सेक्टर के स्टार्टप और विशेशकर आयू स्टार्टप से एक आगरवी है, आप ओनलाइन जो भी पॉर्टल बनाते हैं, जो भी कंटेंट क्रियेट करते हैं, वो सयुक्त राष्ट्र द्वारा मन्यत्रा प्राप्त सभी भाषाओं में भी बनाने का प्रयास करें, दुनिया में बहुत सारे ऐसे देश हैं, जा अंग्रेजी ना इतनी बोली जाती हैं, और ना ही इतनी समझी जाती हैं, ऐसे देशों को भी ध्यान में रखकर अपनी जानकरी का प्रचार प्रसार करें, मुझे विश्वास हैं, भारत के आयू स्टार्टप बहतर क्वा स्वास्त का सीधा समंद स्वच्छता से भी जुड़ा है, मन की बात में हम हमेशा स्वच्छता के आग्रेईयों के प्रहासों को जरूर बताते हैं, ऐसे ही एक स्वच्छा आग्रेई हैं, चंद्रकिशोर पाटिल जी, ये महराष्ट में नासिक में रहते हैं, चंद्रकिश का स्वच्छता को लेकर संकल्प बहुत गहरा है वो गोदावरी नदी के पास खड़े रहते हैं और लोगों को लगातार नदी में कुड़ा कच्रा नव फैकने के लिए प्रेरित करते हैं उन्हें कोई ऐसा करता दिखता है तो तुरंत उसे मना करते हैं इस काम में चंदरक्र किशोर जी अपना काफी समय खर्च करते हैं शाम तक उनके पास ऐसी चीजों का धेर लग जाता है जो लोग नदी में फैकने के लिए लाए होते हैं चंदरक्र किशोर जी का ये प्रेयास जागुरुकता भी बढ़ाता है और प्रेरिना भी देता है इसी तरह एक और स्वच चाग रही है ओडिसा में पूरी के राहुल महाराणा राहुल हर रविवार को सुबह सुबह पूरी में तिर्थ स्थलों के पास जाते हैं और वहां प्लास्टिक कच्रा साप करते हैं वो अब तक सेंकडों किलों प्लास्टिक कच्रा और गंद की साप कर चुके हैं पूरी क राहुल हो या नाशिक के चंद्रकिशोर ये हम सब को बहुत कुछ सिखाते हैं नागरित के तौर पर हम अपने कर्तवियों को निभाएं चाहे स्वच्छता हो पोशन हो या फिर टिका करण इन सारे प्रयासों से भी स्वस्त रहने में मदद मिलती हैं मेरे प्यारे देश्वाचियों आईए बात करते हैं किरला के मुपट्टम स्री नारायनन जी की उन्होंने एक प्रोजेक्ट की शुरुआत की है जिसका नाम है पॉर्ट्स फर वर्टर अफ लाइफ आप जब इस प्रोजेक्ट के बारे में जानोगे तो सोचेंगे कि क्या कमा मुपट्टम स्री नारायन जी गर्मी के दोरान पशू पक्षियों को पानी की दिक्कत ना हो इसके लिए मिट्टी के बरतन भाटने का अभियान चला रहे हैं गर्मियों में वो पशू पक्षियों की इस परिशानी को देख कर खुद भी परिशान हो उड़ते थे फिर उन् खुद ही मिट्टी के बरतन बांटने शुरू कर दे तकि दूसरों के पास उन बरतनों में स्रिफ पानी भरने का ही काम रहे हैं आप हैरान रह जाएंगे कि नारायन जी द्वारा बांटे गए बरतनों का आंकड़ा एक लाग को पार करने जा रहा है अपने अभियान में एक लाखवा बरतन वो गांदी जी द्वारा स्थापीत साबर्मती आस्रम में दान करेंगे अजब गर्मी के मौसम ने दस्तक दे दी हैं तो नारायन जी का यह काम हम सब को जरूर प्रेरित करेंगा और हम भी इस गर्मी में हमारे पशू पक्षी मित्रों के लिए पानी की व्यवस्था करेंगे साथियों मैं मन की बात के स्रोताओं से भी आगरा करूँगा कि हम अपने संकल्पों को फिर से दोर आए पानी की एक एक बुंद बचाने के लिए हम जो भी कुछ कर सकते हैं वो हमें जरूर करना चाहिए इसके अलावा पानी की री साक्लिंग पर भी हमें उतना ही जोर देते रहना है घर में इस्तिमाल किया हो जो पानी गमलों में काम आ सकता है गार्डनिंग में काम आ सकता है वो जरूर दोबारा इस्तिमाल किया जाना चाहिए थोड़े से प्रयास से आप अपने घर में ऐसी व्यवस्थाइं बना सकते हैं रहिमदाज जी सद्यों पहले कुछ मकसद से ही कहकर गए है कि रहिमन पानी राखिये बिन पानी सबसुन और पानी बचाने के इस काम में मुझे बच्चों से भावत उमीद है स्वच्चता को जैसे हमारे बच्चों ने अंदूरन बनाया बैसे ही वो वाटर वारियर बनकर पानी बचाने में मदद कर सकते हैं साथियों हमारे देश में जल सवरक्षन जल स्तोतों की सुरक्षा सद्यों से समाज के स्वभाव का हिस्सा रहा है मुझे खुशी है कि देश में बहुत से लोगों ने बटर कंजर्वेशन को लाइफ मिशन ही बना दिया है जैसे चेन्ने के एक साथी है अरुन क्रश्नमूर्ती जी अरुन जी अपने इलाके में तालाबों और जीलों को साब करने का अभियान चला रहे हैं उन्होंने एक सो पचास से जादा तालाबों जीलों की साब सफाई की जिम्मेधारी उठाई और उसे सभलता के साथ पूरा किया इसी तरह महाराष्टर के एक साथी रोहन काले है रोहन पैसे से एक HR प्रोफिशनल है वो महाराष्टर के सेंक्रों स्टेप्पिल्स यानि सीडी वाले पुराने कुओं के सरवक्षन की मुहीम चला रहे हैं इन मेंसे कई कुएते सेंक्रों साल पुराने होते हैं और हमारी वरासत का हिस्सा होते हैं शिकंदराबाद में बंचिलाल पेट कुवाँ एक ऐसा ही स्टेप्पिल है बरसों की उपिक्षा की कारण इस स्टेप्पिल मिट्टी और कच्रे से ढंग गया था लेकिन अब परजिवित करने का भियान जन भागे दर्शे शुरू हुआ है साथियो मैं तो उस राज्य से आता हूं जहां पानी की हमेशा बहुत कमी रही है गुजरात में इन स्टेपवेल्स को भाव कहते हैं गुजरात जैसे राज्य में भाव की बड़ी भूमी का रही है इन कुओं य अबावडियों के सवरक्षन के लिए जलमंदिर योजना ने बहुत बड़ी भूमी का निवाई पुरे गुजरात में अनेकों बावडियों को पुनरजिवित किया गया इससे इन इलाकों में वाटर लिवल को बढ़ाने में भी काफी मदद मिली ऐसे ही अभ्यान आप भी स स्थानिय स्थर पर चला सकते हैं चेक्डम बनाने हो रेन वोटर हार्वेस्टिंग हो इसमें इंडिविजल प्रयाज भी एहम है और कलेक्टिव एफर्ट भी जरूरी है जैसे आज़ाति के अमरुत महोसों में हमारे देश के हर जिले में कम से कम 75 अमरुत सरोवर बनाए जा सकते हैं, कुछ पुराने सरोवरों को सुधाना जा सकता है, कुछ नए सरोवर बनाए जा सकते है, मुझे विश्वास हैं, आप इस दिशा में कुछ न कुछ प्रयास जरूर करेंगे मेरे प्यारदेश वास्यों मन की बात उसकी एक खुबसूरती ये भी है कि मुझे आपके संदेश बहुत सी भाशाओं बहुत सी बोलियों में मिलते हैं कई लोग माई गौव पर अडियो मेसेज भी भेचते हैं भारत की संस्क्रिती हमारी भाशाओं हमारी बोलियां हमारे रहन सेंद खान पान का विस्तार ये सारे भी भेचत आए हमारी बहुत बड़ी ताकत है पूरब से पस्चिम तक उत्तर से दक्षिन तक भारत को यही विवितता एक करके रखती हैं एक भारत स्रेश्ट भारत बनाती हैं इसमें भी हमारे एत्यासिक स्थलों और पावरानिक कथाओं दोनों का बहुत योगदान होता है आप सोच रहे होंगे कि ये बात मैं अभी आपसे क्यों कर रहा है इसकी वज़ा है माधोपूर मेला माधोपूर मेला कहां लगता है? क्यों लगता है? कैसे ये भारत की विवितता से जुड़ा है? ये जानना मन की बात के सुरुताओं को बहुत इंटरस्टिंग रगेगा साथियों माधोपूर मेला गुजरात के पूरबंदर में समंदर के पास माधोपूर गाउं में लगता है लेकिन इसका हिंदुस्तान के पूर्वी छोर से भी नाता जुड़ता है आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कैसे संबभव है? तो इसका भी उत्तर एक पौरानिक कथा से ही मिलता है कहा जाता है कि हजारों वर्ष पूर्व भागवान स्री कृष्ण का विवा नौर्थ इसकी राजकुमारी रुक्मनी से हुआ था ये विवा पूर मंदर के माधोपूर में संपन हुआ था और उसी विवा के प्रतिक के रुप में आज भी वहां माधोपूर मेला लगता है इस्ट और वेश्ट का ये गहरा नाता हमारी धरोहर है समय के साथ अब लोगों के प्रयात से माधोपूर मेले में नई नई चीजे भी जूड रही है हमारे हाँ कन्या पक्ष को घराती कहा जाता है और इस मेले में अब नौर्थ इस्ट से बहुत से घराती भी आने लगे है एक सपता तक चलने वाले माधोपूर मेले में नौर्थ इस्ट के सभी राज्जों के आर्टिस्ट पहुंचते हैं हैंडी क्राप से जुड़े कलाकार पहुंचते हैं और इस मेले की रौनक को चार चांद लग जाते हैं एक सप्ता तक भारत के पूरब और पश्चिम के संस्कृतिकों का इमेल ये माधोपुर मेला एक भारत स्रेश्ट भारत की बहुत सुन्दर मिसाल बना रहा है मेरा आप से आग रहें आप भी इस मेले के भारे में पड़े और जाने मेरे पहरे देशवासियों देश में आजहादी का अमृत महोत्सव अब जन भागेदारी की नई मिसाल बन रहा है कुछ दिन पहले 23 मार्च को सही दिवस पर देश के अलग-अलग कोने में अनेज समारो हुए देश ने अपनी आजहादी किनायक नाईकाओं को याद किया सरद्धापुर को याद किया इसी दिन मुझे कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलवी भारत गैलेरी के लोकारपन का भी अवसर मिला भारत के वीर क्रांतिकारियों को सरद्धानली देने के लिए ये अपने आप में बहुत ही अनूठी गैलरी हैं यदि अवसर मिले तो आप इसे देखने जरूर जाईएगा साथियो अपरेल के महने में हम दो महान विपूतियों की जेनती भी मनाएंगे इन दोनों ने ही भारतिय समाज पर अपना गहरा प्रभाव छोड़ा है ये महान विपूतियां है महात्मा फुले और बाबा साब अमबेड कर मात्मा फुले की जेनती 11 अपरिल को है और बाबा साब की जेनती हम 14 अपरिल को मनाएंगे इन दोनों ही महापुरुषों ने भेद भाव और असमानता के खिलाब बड़ी लड़ाई लड़ी महात्मा फुले ने उस दौर में बेटियों के लिए स्कूल खोल ले कन्या शिशु हत्या के खिलाब आवाज उठाई उन्होंने जल संकट से मुक्ति दिलाने के लिए भी बड़े अभियान चलाए साथियो महात्मा फुले के इस चर्चा में सावितर भाई फुले जी का भी उलेक उतना ही जरूरी है सावित्री भाई फुले ने कई सामाजिक समस्ताओं के निर्माण में बड़ी भूमी का निभाई एक सिक्षी का और एक समाज सुधारक के रूप में उन्होंने समाज को जागरूग भी किया और उसका होसला भी बढ़ाया दोनोंने साथ मिलकर सत्य सोधक समाज की स्थापना की जन जन के श्रसक्ति करन की प्रयास किये हमें बाबा साब आमबेड करके कारियों में भी महात्मा फुले के प्रभाव साब दिखाई देते हैं वो कहते भी थे कि किसी भी समाज के विकास का आकलन उस समाज में महिलाओं की स्थिति को देख कर किया जा सकता है महात्मा फुले सावित्री बाई फुले बाबा साब आमबेड करके जीवन से प्रेणा लेते हुए मैं सभी माता पिता और अभिवावकों से अनुरोद करता हूँ कि वे बेटियों को जरूर पढ़ाएं बेटियों का स्कूल में दाखला बढ़ाने के लिए कुछ दिन पहले ही कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव भी शुरू किया गया है जिन बेटियों की पढ़ाई किसी वज़े से छुट गई है उन्हें दोबारा स्कूल लाने पर फोकस किया जा रहा है साथियों ये हम सभी के लिए सोभागी की बात है कि हमें बाबा साब से जुड़े पंच तिर्थ के लिए कार करने का भी आउसर मिला है उनका जन्रस्थान महू हो मुंबई में चैति भूमी हो लंदन का उनका घर हो नागपूर की दिख्षा भूमी हो या दिल्ली में बाबा साहब का महापरी निर्वान स्थल मुझे सभी जगहों पर सभी तिर्थों पर जाने का सोभागी मिला है मैं मन की बात के सुनताओं से आगर करूँगा कि वे महत्मा फूले, सावित्री बाई फूले और बाबा साब अम्बेडकर से जुड़ी जगवों के दर्शन करने जुरूर जाए आपको वहाँ बहुत कुछ सिखने को मिलेगा मेरे प्यारे देश्वासियों मन की बात में इस बार में हमने अनेक विश्यों पर बात की अगले महिने बहुत से परवत्योहार आ रहे हैं कुछी दिन बाद ही नवरात्र है नवरात्र में हम ब्रत, उप्वास, शक्ति की साधना करते हैं शक्ति की पूजा करते हैं यानि हमारी परंपना हैं हमें उल्लास भी सखाती हैं और साइयम भी साइयम और तब भी हमारे लिए परवई ही है इसलिए नवरात्र हमेशा से हम सभी के लिए बहुत बिशेश रही है नवरात्र के पहले ही दिन गोड़ी पढ़वा का परवव भी है अप्रेल में ही इश्टर भी आता है और रमजान के पवित्र दिन भी शुरू हो रहे हैं हम सब को साथ लेकर अपने पर्व मनाएं भारत की विवित्ता को ससक्त करें सब की यही कामना है इस बार मन की बात में इतना ही अगले महिने आपसे नए विश्टर